गेंडा एक अदभुत जंगली जानवर है जिसे इंगलिश में राइनो भी कहा जाता है जब भी बड़े जानवर की बात आती है हाती के बाद गेंडे का ही नाम आता है ये बहुत ही ताकतवर और खोकार जानवर होता है जब ये घुसे में होता है किसी से भी नहीं ड़ता है और बड़े से बड़े जानवर का मुकाबला भी डटकर करता है। फिर चाहे सामने शेर या हाती ही क्यों ना हो। अगर आपको यकीन ना हो तो इस वीडियो को देख लो कैसे ये गेंड़ा हाती से मुकाबला करता है। इससे भी ज़्यादा हैरानी की बात ये है। ये है एक ऐसा जानवर है जिसके पास देखने की कुछ खास शक्ति नहीं होती है। लेकिन इसमें सुनने की बहुत ज़्यदा शक्ति पाई जाती है। गेंड़ों की नाक के ऊपर एक सींग होता है जो कि उसकी शान है। और यह सिंग उसके नाखुन और बालों की तरह हमेशा बढ़ता ही रहता है। अगर यह सिंग किसी कारण तूट भी जाए तो इसकी जगे दूसरा सिंग उसी जगे उग जाता है। लेकिन हैरान करने वाली बात तो यह है। इसकी नाख के उपर जो सिंग होता है। दरासल वो हजारों लाखों बालों का एक मोटा गुच्चा होता है जो बिल्कुल एक बहुत बड़े सिंग जैसा लगता है इसकी हैरान करने वाली एक बात ये भी है एशिया में पाए जाने वाले सभी गेंडों का एक ही सिंग होता है जबकि अफरीका में पाए जाने वाले गेंडों के दो सिंग होते हैं अगर बात करें इनके जीवनकाल की आम तोर पर इनका जीवनकाल 35-40 साल तक का होता है वैसे तो गेंडे आम तोर पर बड़े आराम से चलते हैं लेकिन जब हुए जल्दी में हो या जंगल में कोई हलचल हो जाए तो फिर ये 50 किलोमेटर पड़ सकते हैं जबकि इनका वजन 2000-3000 किलोग्राम तक होता है इतने वजन को लेकर दोड़ना ये खुद में एक बहुत बड़ी बात है मादा गेंडों का घर्वकाल 15-16 महिनों का होता है इनकी एक हैरानी की बात ये भी है भारतिये गेंडे पैशाब को 16 फिट से अधिक दूरी प सब्सक्राइब कर देना आपका एक लाइक हमारे लिए मोटिवेशन है